नमस्कार, मैं चेनाराम महला, असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। बीए प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए आज हम राजनीतिक सिद्धांत के अंतर्गत व्यवहारवाद के बारे में चर्चा करेंगे। व्यवहारवाद क्या है, व्यवहारवाद के लक्षण या मूल मान्यताएं और डेविड ईस्टन के अनुसार व्यवहारवाद की विशेषताएं क्या है। तो व्यवहारवाद एक जो क्रांति आई परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के विरुद्ध, जो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत जो एक संकुचित क्षेत्र वाला विचारधारा मानी जाती थी, उससे बाहर निकल करके जो वास्तविकता के धरातल पे कौन सी घटनाएं ऐसी होती है जिनसे राजनीति विज्ञानी अपने आप को संबंधित पाते थे, तो वो एक क्रांति जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मुख्य तौर पे सामने आई, उस व्यवहारवाद के क्या है लक्षण, मान्यताएं और क्या है उसकी विशेषताएं, तो इस पर आज हम चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले देखते हैं व्यवहारवाद के लक्षण या मूल मान्यताएं। व्यवहारवादी मानते हैं कि अध्ययन की इकाई, जो अध्ययन की इकाई है वो बड़ी ना होकर छोटी होनी चाहिए, लघु होनी चाहिए। तो अध्ययन की इकाई छोटी होनी चाहिए। अगर अध्ययन की इकाई छोटी होगी तो उसका विश्लेषण करने में आसानी होगी। व्यवहारवादी दृष्टिकोण छोटे-छोटे विषयों के गंभीर अध्ययन और विश्लेषण को प्राथमिकता देता है। तो एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करने की बात यहाँ पे आती है और वो तभी होगा जब अध्ययन की इकाई छोटी होगी और वस्तुनिष्ठ अध्ययन किया जाएगा। तो अध्ययन की इकाई बड़ी न होकर छोटी होनी चाहिए। दूसरी मान्यता देखें तो राजनीति शास्त्र में व्यक्ति समूहों के व्यवहार का अध्ययन उपयुक्त है। तो जहां परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत के अंदर हम देखें तो संस्था के अध्ययन पे बल दिया जाता था, संस्थागत अध्ययन पे बल दिया जाता था। अब संस्था के जो अध्ययन था उसको छोड़ करके अब व्यक्ति और व्यक्ति समूहों के व्यवहार का अध्ययन पर बल दिया जाता है। तो संस्था के स्थान पर व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन इसमें किया जाता है। तो व्यक्ति या व्यक्ति समूह जो है वो उसका व्यवहार कैसा है और उसकी जो सीमा पहले बांधी हुई थी वो संस्थाओं के अध्ययन तक सीमित था, तो उसे अब बाहर निकाल दिया गया है। जहाँ कहीं भी आपको राजनीतिक घटनाएं घटित होती है वहाँ पे व्यक्ति या व्यक्ति समूहों के व्यवहार का अध्ययन करना चाहिए। ये व्यवहारवाद का जो लक्षण अभी निकल करके सामने आया।
तीसरा, अध्ययन एवं शोध सिद्धांत। अध्ययन एवं शोध जो है, जो अध्ययन किया जा रहा है या जो शोध कार्य किया जा रहा है, वो सिद्धांत निर्माण से प्रेरित होना चाहिए। तो अध्ययन एवं शोध सिद्धांत निर्माण से प्रेरित होने चाहिए। इसमें तथ्यों की खोज और उनकी व्याख्या एक सिद्धांत के अंतर्गत करते हैं। तो एक सिद्धांत निर्माण की बात इसमें होती है। सिद्धांत निर्माण से प्रेरित अध्ययन होना चाहिए, शोध कार्य भी उसी से संबंधित होने चाहिए। तो सिद्धांत जब बन जाएगा तब वो वैज्ञानिक स्वरूप इसमें हमें नजर आएगा और वास्तविकता यथार्थवादी दृष्टिकोण इससे विकसित होता है। तो अध्ययन एवं शोध सिद्धांत निर्माण से प्रेरित होना चाहिए। चौथी इसकी मान्यता देखें तो वो है अंतर्विषयक अध्ययन किया जाना चाहिए। तो अंतर्विषयक अध्ययन पर इसमें जोर दिया गया है क्योंकि विषय एवं अध्ययन सामग्री की गहनता के लिए यह आवश्यक है। तो जहां पहले केवल राजनीति विज्ञान का ही अध्ययन किया जाता था, उसी की राजनीतिक संस्थाओं के जो अध्ययन है उसी पे फोकस था, उतना ही क्षेत्र जो है उसका था। लेकिन अब अंतर्विषयक अध्ययन है। अंतर्विषयक का मतलब है कि वो राजनीतिक जो घटनाएं हैं उनको एक सीमाओं से बाहर निकाल करके मनोविज्ञान, समाज विज्ञान या जीव विज्ञान में भी, अगर अर्थशास्त्र, इनमें भी कोई ऐसी घटनाएं हमें नजर आती है जो राजनीतिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है तो उसका हम अध्ययन कर सकते हैं। तो अंतर्विषयक यानी दूसरे विषयों से अंतः संबंधित करना, उनसे जोड़ना, तो अंतर्विषयक अध्ययन किया जाना चाहिए, ये इसकी मान्यता। और पांचवी है मूल्यों का अध्ययन निरर्थक है। ये मूल्य निरपेक्षता पे जोर देता है, मूल्यों से अलग रखने की बात करता है। जहां परंपरागत दृष्टिकोण नैतिकता की बात करता है, मूल्यों की बात करता है, आदर्शवाद की बात करता है, वहीं व्यवहारवाद मूल्यों को निरर्थक बताता है। वो कहता है मूल्यों की आवश्यकता नहीं है। राजनीति शास्त्र के मूल्य, चाहे वो लोकतंत्र हो या समानता हो या स्वतंत्रता हो आदि का वैज्ञानिक परीक्षण संभव नहीं है। तो जो व्यवहारवाद है वो कहता है कि मूल्यों का अध्ययन निरर्थक है, वो कोई काम नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि विज्ञान बनाने में ये जो अवरोध है सबसे बड़ा, वैज्ञानिक परीक्षण ही इनका संभव नहीं है, लोकतंत्र का, समानता का या स्वतंत्रता का। तो इसलिए मूल्यों का अध्ययन निरर्थक है। तो वैल्यू फ्री की बात करता है ये, मूल्यों से निरपेक्षता की बात करता है, मूल्यों से खुद को या इस अध्ययन को या शोध को अलग रखने की बात इसमें करते हैं। छठा देखें इसका, तो जो मान्यता है वो है तालिकाएँ, ग्राफ, गणितीय मॉडल, अनुमाप अनुमाप प्रविधि का अधिकाधिक प्रयोग इसमें किया जाता है। तो तालिकाएँ या ग्राफ बनाना या गणितीय मॉडल प्रस्तुत करना या अनुमाप प्रविधि, इनका प्रयोग इसमें किया जाता है। तो तालिकाएँ या ग्राफ हो, जो गणितीय प्रणाली काम में ली जाती थी, उस गणितीय प्रणाली का इसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि उससे जो है इसमें एक्यूरेसी आती है, उससे स्पष्टता आती है, उससे निश्चितता आती है और जो रिजल्ट निकल के सामने आएगा उसमें जो है सत्यता के वो बहुत ज़्यादा नज़दीक होगा। तो इसमें इनका प्रयोग ज़्यादा किया जाता है। तो यह है व्यवहारवाद के लक्षण या इसकी मूल मान्यताएँ। अब देखते हैं डेविड ईस्टन द्वारा प्रतिपादित व्यवहारवाद के प्रमुख आयाम। डेविड ईस्टन, जिनका व्यवहारवाद के दृष्टिकोण से हम देखें तो बहुत ही सम्मान के साथ में इनका नाम लिया जाता है। डेविड ईस्टन को व्यवहारवाद के अगुआ कहा जाता है, जो जिन्होंने व्यवहारवाद को आगे लाने का काम किया है। तो डेविड ईस्टन के द्वारा प्रतिपादित व्यवहारवाद के प्रमुख आयाम क्या है? डेविड ईस्टन ने अपने अनुसार व्यवहारवाद के जो आयाम, जो विशेषताएँ उन्होंने बताई है, जो वो हम इस लेसन के अंतर्गत देख रहे हैं। पहली जो विशेषता डेविड ईस्टन बताते हैं वो है नियमितताएं, रेगुलरिटीज। राजनीतिक व्यवहार में कुछ ऐसी प्रवृत्तियां पाई जाती है जो बार बार उभर कर सामने आती है, जिनके संबंध में इस प्रकार के निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं, जिनके आधार पर राजनीतिक घटनाओं को समझा जा सकता है तथा जिनके संबंध में भविष्यवाणी की जा सकती है। तो एक नियमितता हमें नजर आती है, एक कंटिन्यूटी उनमें हमें दिखती है कि वो रेगुलर वो बातें हमें नज़र आती हैं, वो घटनाएँ लगातार होती हुई दिखती हैं। तो वो नियमितता व्यवहारवाद का एक जो प्रमुख लक्षण है वो राजनीतिक व्यवहार में हमें दिखता है। राजनीतिक व्यवहार में ऐसी प्रवृत्तियाँ हमें दिखती है जो लगातार हो रही है, जिनमें निष्कर्ष निकालते हैं और वो लगातार हो रही है, नियमित अंतराल पे हो रही है, तो इसका मतलब है कि उसमें भविष्यवाणी की जा सकती है। और भविष्यवाणी जो की जा सकती है इसका मतलब वो वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित हो गया है उसमें। दूसरा देखें इसकी विशेषताओं की, तो वो है सत्यापन, इसका वेरिफिकेशन करना। व्यवहारवादी मानते हैं कि मानवीय व्यवहार के संबंध में उपलब्ध विज्ञान को अनुभववादी मानकों के आधार पर सत्यापित किया जा सकता है। तो जो भी विज्ञान है, जो अनुभव हम करते हैं, उनको सत्यापित किया जा सकता है। मानव व्यवहार के संबंध में एकत्रित सामग्री को अवसर आने पर पुनः जांच, जांचा जाए और उसकी पुष्टि की जाए, तो उनका सत्यापन किया जाए। तो व्यवहारवाद का दूसरा जो लक्षण है, दूसरा जो आयाम है, वो है सत्यापन, नियमितता के बाद में सत्यापन। और तीसरा जो है वो है तकनीक। व्यवहारवादी शोध सामग्री का संग्रह करने और उसकी व्याख्या करने में सही ढंग से तकनीकों के प्रयोग को अधिक महत्व देते हैं, बहुत अधिक महत्व देते हैं। क्यों देते हैं? क्योंकि तकनीक का अगर प्रयोग होगा तो वो जो रिजल्ट जो निकल के सामने आएगा उसमें एक्यूरेसी रहेगी। तो तकनीकों के प्रयोग को अधिक महत्व देते हैं। शोध में ऐसी प्रविधियाँ, ऐसी टेक्निक्स व उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए जिनके आधार पर, अब क्यों करना चाहिए? जिनके आधार पर सुसंगत, विश्वसनीय और प्रेक्षण योग्य सामग्री जुटाई जा सके। तो वो सुसंगत हो, वो सही हो और उस पर विश्वास किया जा सके और जिनका प्रेक्षण कर सके। तो ऐसी प्रविधियाँ उपकरण काम में लेनी चाहिए, ऐसी तकनीक काम में लेनी चाहिए जिससे शोध सामग्री अधिक विश्वसनीय हो और प्रेक्षण योग्य हो। तो तकनीक का इसमें प्रयोग करना चाहिए। चौथा इसमें आयाम देखें तो वह है परिमाणीकरण। प्रमाणीकरण उसका होना चाहिए। उपलब्ध सामग्री तथा तथ्यों में स्पष्टता एवं निश्चितता लाने के लिए परिमापन एवं प्रमाणीकरण किया जाना चाहिए। तो तथ्यों में स्पष्टता लाने के लिए और निश्चितता लाने के लिए कि ये सही है, उसका प्रमाणीकरण किया जाना आवश्यक है। जब तक परिमापन और कठोर पद्धतियों का सहारा नहीं लिया जाता तब तक सुनिश्चित ज्ञान को प्राप्त करना असंभव होगा। तो सुनिश्चित ज्ञान को कि वो निश्चित है, उसमें कोई त्रुटि नहीं है, तो इसलिए ज़रूरी है कि तथ्यों में स्पष्टता हो और निश्चितता हो, और इस हेतु ज़रूरी है कि परिमापन और कठोर पद्धतियों का सहारा लिया जाए। तो तकनीक के बाद में परिमाणीकरण। पांचवी जो इसका प्रमुख आयाम है वो है मूल्य निरपेक्षता। व्यवहारवाद के अनुसार जैसा हमने पूर्व में बात की है, नैतिक मूल्यांकन तथा तथ्यात्मक व्याख्या में अंतर है। मूल्य निरपेक्षता की ये बात करते हैं, स्वयं के मूल्यों को अलग रखने की बात इसमें की जाती है। मूल्यों तथा तथ्यों को पृथक रखना चाहिए, इसमें ये बात कही गई है। अनुसंधानकर्ता के लिए स्वयं के मूल्यों से दूर रहकर ही किसी समस्या का समाधान करना सही है। जैसे कोई अनुसंधान करता है, शोध करता है, वो कोई अनुसंधान कर रहा है तो उसमें स्वयं के मूल्य अगर उसमें शामिल कर देंगे, वह हम भावनाएँ अपनी जो है उसमें जोड़ देंगे, तो वो जो नतीजा निकलेगा वो एक्यूरेट नहीं निकलेगा। तो मूल्यों से निरपेक्षता होनी इसमें आवश्यक है। नैतिक मूल्यांकन और तथ्यात्मक व्याख्या में अंतर है, अर्थात कि मूल्य और तथ्यों को हमें अलग-अलग रखना चाहिए। तो इसमें मूल्य निरपेक्षता की बात कही गई है। छठा आयाम देखें इसमें तो वह है क्रमबद्धीकरण। क्रम से सारी चीजें आ रही हैं, एक निश्चित क्रम बनाया गया है। शोध कार्य क्रमबद्ध अथवा व्यवस्थित होना चाहिए। प्रत्येक शोध कार्य को सिद्धांत से संबद्ध किया जाना चाहिए, उसे जोड़ना चाहिए। शोध यदि सिद्धांत से अनुप्राणित नहीं है तो वह महत्वहीन हो सकता है। तो शोध कार्य यदि सिद्धांत से अनुप्राणित नहीं है तो वह महत्वहीन हो सकता है और सिद्धांत यदि सिद्धांत यदि आधार सामग्री से समर्थित नहीं है तो वह निरर्थक होता है। तो ये दोनों चीज़ें आपस में जुड़ी हुई है। सिद्धांत भी आधार सामग्री से जुड़ा होना चाहिए और शोध कार्य जो है वो सिद्धांत से जुड़ा हुआ होना चाहिए। तो इस प्रकार दोनों ही एक क्रमबद्धता और एक विश्वसनीयता दोनों के अंदर होने चाहिए, दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए होने चाहिए, नहीं तो वो प्रासंगिक नहीं होगा, उसका कोई अर्थ नहीं होगा। तो क्रमबद्ध उसमें होना चाहिए। अगला जो आयाम है वो हम देखें तो वो है विशुद्ध विज्ञान, ये प्योर साइंस। यह शुद्ध अनुसंधान पर जोर देता है। जो व्यवहारवाद है वो शुद्ध अनुसंधान पर जोर देता है और यदि उसका प्रयोग विशिष्ट और न्यूनतम सामाजिक समस्याओं में संभव न भी हो तो भी इन्हें आपत्ति नहीं होगी। तो ये शुद्ध अनुसंधान पर जोर देता है। यदि विशिष्ट और न्यूनतम समस्याओं में वो संभव नहीं हो रहा है तो भी कहते हैं कि कोई बात नहीं। तो विशुद्ध अध्ययन पे, अनुसंधान पे इस पर जोर दिया है। त्रुटि कम से कम होनी चाहिए। अगर असंगत है तो वो चल जाएगा, लेकिन वो त्रुटिपूर्ण नहीं होना चाहिए। वो कहता है समस्याओं का निराकरण में संबंधित नहीं है, समस्याओं से नहीं जुड़ पा रहा है तो कोई बात नहीं, उस पर आपत्ति नहीं है, लेकिन उसमें त्रुटि नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो है विशुद्धता पे जोर दिया गया है। आठवां देखें तो वह है समग्रता, इंटीग्रेशन। व्यवहारवादी मानते हैं कि मानव व्यवहार का अध्ययन खंडों में नहीं किया जा सकता, वो एक जुड़े हुए हैं सभी जो है। मानव व्यवहार में बुनियादी एकता पाई जाती है और इसी कारण समाज विज्ञान के विभिन्न विषय एक दूसरे के निकट है। व्यवहारवादी अंतःशास्त्रीय दृष्टिकोण के समर्थक हैं, जो दूसरे विषयों से जुड़ने की बात यहाँ पे आई है, चाहे वो अर्थशास्त्र हो, जीव विज्ञान हो या मनोविज्ञान हो, समाज विज्ञान हो, उन सभी विषयों में राजनीति शास्त्री उनसे अलग नहीं है, उनके साथ में जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि वो सबके मनुष्य की भलाई की बात ही सभी में अंततः निकल के सामने आती है। तो एक समग्रता इसमें देखते हैं। व्यवहारवादी मानव व्यवहार को एक समान मानते हुए एक बुनियादी एकता को उसमें स्वीकार करते हैं। तो यह है समग्रता। तो ये इस प्रकार डेविड ईस्टन ने आठ इसके आयाम बताए हैं। नियमितता, सत्यापन, तकनीक, परिमाणीकरण, मूल्य निरपेक्षता, क्रमबद्धीकरण, विशुद्ध विज्ञान और समग्रता। तो ये आठ विशेषताओं की बात जो है, आठ जो प्रमुख आयाम की बात डेविड ईस्टन करते हैं। और ये प्रश्न अधिकतर जो है पूछा जाता है परीक्षा के अंदर कि डेविड ईस्टन के अनुसार व्यवहारवाद के प्रमुख आयाम या उसकी विशेषताएं लिखिए। तो हमें ये आठ बिंदु उसमें लिखने होते हैं। तो ये था व्यवहारवाद के प्रमुख लक्षण या मान्यताएं क्या है उसकी, और उसकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, तो विशेषताएं और मूल मान्यताएं व्यवहारवाद की। धन्यवाद।